माचल के संजोली में प्रदर्शन कारी जब प्रदर्शन कर रहे थे तो इस दौरान हंगामा हो गया प्रदर्शन कारियों पर पोलिस ने लाठी चार्ज किया है तस्वीर आपके सामें जहाँ पर देखिए किस तरीके से आसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं पानी की बहुत चारे छोड़े जा रही हैं संजोली की लाइफ तस्वीर आपको दिखा रहे हैं प्रदर्शन कारी ने पहले एलान किया था कि हम प्रदर्शन करके रहेंगे अला कि 113 धारा लागों कर दी गई थी रात के 12 बजे तक ये धारा लागों लेकिन इसके बाप जोड़ आपर प्रदर्शन कारी नहीं माने और ऐसे में यहाँ पर लाठी चार्ज का सारा लेना पड़ा है पोलिस को तस्वीर आपके सामने हैं जहां पर देखे किस तरीके से आजो गैस के गोले छोड़े गए है पाने की बहुत प्रदर्शन कारियों को सुन रहे थे आप जो कहरें कि अपर लाठी चार्ज क्यों क्या जाब हम छांति पूर तरीके से परदर्शन करें है लगाथा तस्वीर आपको दिखा रहा है दरसर यहाँ पर पहले ही सुरक्षे व्यवस्ता चाक चौबन कर्दी कर्टी फ्लाग मार्ट सुबा से चल रहा था और ऐसे में हिंदू संकथन जो प्रदर्शन कर रहे थे वहाँ पर आसू गैस के गोले दागे गए हैं लाटी चार्ज का सारा भी लेना पड़ा है ताकि इस सेदी को कंट्रोल किया जाए चुकि मुख्यवंति साथ तौप पर कह चुके हैं कि किसी को भी कानून विवस्ता को बिगारने की जासत नहीं मिलेगी साजोली की तस्वीरे शिंदा की तस्वीरे हैं जाब पर देखिये हिंदू संगचनों की तरफ से जो प्रज्शन कया जा Leftा वहां पर हंगामा हो गया पूलिस ने लाटी चार्ज किया है प्रज्शन कारियों पर प्रज्शन कारियों का साथ तोपा कहला है कि हम चान्ति पूर तरीके से अपनी बात लख रहे थे, चान्ति पूर तरीके से प्रजशन कर ले थे लेकिन वाब्जू दुसकर हम पर प्रजशन कारियों पर ये लाटी चार्ज किया गया है, यहाँ पर देखी किसी के से बैरिकेडिंग में लगाई जा रही है और कंट्रोल करने की स्तिधी, यहाँ पर लगातार करती हुई, पुलिस कर्मी लाटी चार्ज भी किया गया है, आपने दर्शकों को बढ़ा रहे कि संजोली शिदला की तस्वीरे हैं, यहाँ पर अवेट बजजित को लेकर आक्रोश है लोगों के बीच में, सुनते हैं लोगों को प्रदर्शन कारी नारेवादी कर रहे हैं, गुस्ते में आक्रोशित नजर आ रहे हैं, दरसली गुस्ता है अवेट मस्जिद को लेकर हाला कि मुख्यमर्ति साथ तुपक रहे हैं कि अकर अवेट है मस्जिद तो कारवाई होगी, पहले ही धार 173 लागू कर दी गई थी, फ प्रदर्शन कारियों को कि प्रदर्शन किया जाए, पास्ट से जाड़ा लोगों के जमा होने पर मना ही थी, लेकिन हिंदू संकथन के तरफ से प्रदर्शन किया गया है, प्रदर्शन कारियों पर लाटी चार्ज किया गया है, उन्हें खदेडा गया है, तस्वीर आपको लाइव दिखा रहे संजोली से जहाँ पर हंगामा हो गया प्रदर्शन के बीच हंगामे की तस्वीर आपको न्यूज एटी नाडिस्तान सबसे पहले दिखा रहा है यह देखिए यहाँ पर फ्लागबार सुबा किया गया था और साथ तो आप पर कहा गया था कि प्रदर्शन लेकिन जैसे मैंने कहा कि एक प्रोटेस्टल का कोई लीडर नहीं है कोई गृट्र नहीं है कोई संगठन इसका प्रदर्शनकारी बेटे हुए है कीच में बैरिकेट है और यहाँ पर पुलिस का पुखता इंतिजाम है इसके बाद जस्मीन आगे की तस्वीरे महा उपर देख सकते है उपर जस्मीन देखा जा सकता है लगातार आपको एक्स्क्रूसिफ तस्वीरे दिखा रहा है पलपल की अपडेट दिखा रहा है जहां पर देखे मज़िद के आसपास बैरिकेडिंग लगा दी गई है प्रदर्शन कारी को आने जाने की वहाँ पर इजासत नहीं है बैरिकेडिंग लगाकर प्रदर्शन कारी को रोका जा रहा है लाठी चार्ज भी करना पड़ा है प्रदर्शन कारी को कंट्रोल करने के लि प्रदर्शन कारियों से पात करने की कोशिश कर रहे हैं, अभी जो उन्होंने सुरक्षा, जो इनकी जर्सी है, वो पहनी है, यूनिफॉर्म यहाँ पर पहनी है, और सीधी तस्वीरे जस्मीन आपको यहाँ पर हम तिखाना चाहेंगे, यह आप देख सकते हैं, बली संख्या म अगर यहाँ पर प्रदर्शन कारी है, अगर यहाँ से कोई सुरक्षा दिवार टूटती है, तो फिर जरूर तमाम प्रदर्शन कारी मस्जिद के बिल्कुल समीप में होगे, जैसे में कहां कि मुद्दे की बात है, तो यह जो तमाम लोगी कठा हुते हैं, यह सिर्फ एक व यहाँ पर देखें किस तरीक से हंगामा बर्पा हुआ है, और लगा अतार पुलिस की कोईशिद है कि मस्जिद के पास प्रदर्शन कारी ना पाएं, लेकिन देखें हमारे रिपोर्टर वहां से बता रहे हैं कि एक नहीं, दो नहीं, तीन, तीन बैरिकेट्स को तोड़ते ह प्रदर्शन कारी आगे बढ़ रहे हैं और एसे में लाटी चार्ज का सारा लेना पड़ा है पुलिस को और भी वेडिकेट्स लगाएं ताकि प्रदर्शन कारी अंदर न खुस्पाएं, बेहर्द मस्जिद के पास आ चुके हैं प्रदर्शन कारी और पुलिस आटी के कि हालात को काबू किया जाए लाटी चार्ज करना पड़ा है पुलिस को तमाम यहां पर सुरक्षा दिवार तोड़ती पर प्रदर्शनकारी आगे बढ़ रहे हैं एक और सुरक्षा दिवार तोड़ी तो यहां पर तनाव बढ़ेगा यह पकी बात है तस्वीर आपके सामने संजम्ली चम्ला की तस्वीर आपर प्रदशनकारीों के पर प्रदर्शन के खिलाख इस कूरे के चलते चलते 14 सालящ मीं होhair है प्रशाशन की तरफ से इस देखें यहां पर सवाल यही है कि जाहित आपर यह प्रदर्शन की नौबत क्यों आई आखिंकार कारवाई क्यों नहीं पिछे का आथार में आपको बताना चाहूंगा दर असल जरूर यह बात उठी यह बात मीडिया में भी आई लेकिन उस बया सरकार के समय चब असी शिम्ला में सफाई का ठेका दिया गया तो यहांकि इस स्थानी तुकांदा यह सथानी के ती की सरकार के समय की चैसमीनिये बात आए कुड़ा बिने के लिए लोग जब घर घर गए तो उन लोगों को हिंदी तक नहीं आती थी जिसके बाद स्थानिय लोगों ने शट्मून के मन में तादा हुआ फिर पता करने की कोशिश किये कौन लोग है जिनको हिंदी तक नहीं आ रही है लेकिन घर घर जा रहे है उसके पाद जब अडेंटिफिकेशन हुई तो ये पता चला कि ये लोग भारत के रहने वाले नहीं है और उस वक्त उन लोगों को हटाया गया यहां से वो टंडर कैंसल किया गया लेकिन उसके बाद फिर भीरे थीरे बीच बीच में जरूर बाते आती रही कि कहीं प्रदेश से बाहर के लोग यहां पर अवैद तरीके से तो नहीं रहे हैं इसके अलावा जो दूसरी बड़ी बात है वो यह है रातो रात कैसे जो छापे वाले हैं रेडी वाले हैं इनकी संक्या कैसे increase हो जाती है उसके उपर लोगों का रोश है चोरियां हो रही है चोरियों में प्रदेश से बाहर के लोगों का नाम तो अवेद मस्जित के मामने के साथ साथ दरसल अपने दर्शकों को बता दे की सुकु सरकार के मंत्री नहीं अपने सरकार पर सवार कड़े कर दिये थे और कहा था कि यहाँ पर अवेद तरीके से लोग घुसे हैं और ऐसे में यहाँ पर लोगों को हग मारा जा रहे हैं इस पर ध्यान देना चाहिए और मैं जरू कारवाई करूंगा और इसी को लेकर ये मामलों और भी बड़ा होता जा रहा है हमारे समधता खुद ये बता रहे हैं कि वहाँ पर लोगों को इस शक इस बात पर हुआ क्योंकि वह हिंदी बोलना नहीं जानते थे क्या वो रोहिंग सर देखो ये जितनी भी स्ट्वेशन यहां पर खराब हुई है इसके लिए ना हिंदू मुसलमान है ना हिंदू है ना मुसलमान ये वह कोट है जिसको 14 साल सी यही पता नहीं लग रहा है कि भाईया ये वैदा है आधे घंटे में जो डिसीजन हो सकता है उसके लिए इतना स लग रहे हैं इनको और यह देखो प्रशासन यूनिवर्स्टी में हमने कॉमिनिस्ट को एक बात बोलता हुए सुना है कि यह जो पुलीस है यह एक सरकार ने अपड़े इसको दुबाने के लिए लोगों की आवास दुबाने के लिए रखे रखे है हम क्या गलत कर रहे हम को चाहिए पनाई जा रही है तरोने के लिए लूग दूब है और वहां पे सबसे पहले ये भी गलत है कि मजज़ी तोड़ी जारी है सबसे पहले ओम स्कार्च कौट तोड़ना चीए नाजिकरीए को मारना चीए पहले जो वहां पे भूस खाके बैटे हुए है इसके जिए सा कि यहां पर गिरादा चाहिए अवैद मस्जित को ये माम करते हुए प्रटेशन कारी प्रटेशन कर रहे हैं और ऐसे में यहां पर मुश्किल हो रही है पुलिस प्रटेशन के लिए कैसे इस्तिती को काबू किया जा है लगातार हर एक तस्वीर आप तक पहुचाते रहेंगे बेराल ख़बरों में आगे बढ़ते हुए मुंबई से बड़ी ख़बर करू करते हैं मलाइका अरोडा के पिता की संदिक्द मौत हो गई है मार्जा में छटे माले से गिरने से मौत होई पुलिस बॉके पर पहुची जाच चल रही है इस वक की बड़ी ख़बर आ रही है मुंबई से माया नगरी से मलाइका अरोडा के पिता की संदिक्द मौत का मामसा में आया है बांदरा में चटे माले से गिरने से मलाइका अरोडा के पिता की मौत हो गई इसे संदिक दिमाना जा रहा है पुलिस मौके पर पहुंची है जाच पर ताल की जा रही है बहुत बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं बता रहे हैं मुंबई से जहाँ पर मलाइका अरोडा बॉलिवूर्ड आट्रेस मलाइका अरोडा के पिता के संदेग मौत हो गई है बांदरा में उनका घर है छटे माले से गेड़ने से उनके पिता की मौत होई फिलाल पुलिस मौकियों पर पहुँची हुई है जाँच परत जाल की जा रही है ये समझने की कोचिच की जा रही कि किन परिस्तियों में मलाइका अरोडा के पिता की मौत होई है बड़ी ख़बर आपको दिखा रहे हैं उनके पोर्व पती भी आपको तस्वीरों में नज़र आ रहे हैं अरवाज खान मुंबई से बड़ी खबर मलाइका अरोडा के पिता की संदिक्द मौत हुई है इस वक्त की बड़ी खबर बांदरा में छटे माले से गिरने से मलाइका अरोडा के पिता की मौत हुई पुलिस मौके पर पहुँची है वाइना कर रही है जांच परताल की जा रही है और इस समझने की कोशिश की जा रही है कि आखिरकार किस तरीके से मलाइका अरोडा के पिता की मौत हुई है इस वक्त की बहुत बड़ी खबर अपने दर्शुकों को बता रहे हैं मुंबई से आ पुलिसे से संदेख दमाग कर जल रही है और इसलिए वहाँ पर पुलिस अरिकारी मौके पर पहुँच कर जाच परताल कर रहे हैं मुंबई की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं बार्दा की तस्वीर ही दिखा रहे हैं यहाँ पर मलाइका रोडा का घर है, छटे माले से, गिरने से मलाइका रोडा के पिता की मौत हो गई है, पुलिसे से संदिक दमान रही है, लेहाजा जाच परताल की जा रही है, और इस समंधे की कोचिच की जानी की किस तरीके से मलाइका रोडा के फादर, यानि उनके पिता क की मौफ हुई इस वक्की बड़ी ख़वर मुंबई से महराश की मुंबई से बड़ी ख़वर आ रही है जहाँ पर मलाइकार रोडा के पिता के संदिक बहुत कमाना सामने आया अब पानी की बहुचारे हैं कि अवराफ है ये मस्जे तो फिर कारवाई क्यो नहीं की जा रही आरे घंटे में ही पूरी डेमोलिश हो सकती ही मजिब लेकिन आखिरका प्रशासन किस बात कंदिजार कर रहा है पुरी किस बात कंदिजार कर रही है इसी आख्रोश को यहापस चड़कों पर जता है जा रहा है धारा 163 लागू करती गई थी लेकिन उसकी वाबजूर पूल जा रहे थे में तो रास्ते में सीवी चल रहे थी लोगों नहीं आपे प्लिस पर शार्शन मुल्गा पात इन लोगों ने पता नहीं क्या करके रखा हुआ है जंता भी फुली जार रहे हैं पर सो भी प्रशन हुआ है सब कुछ ठीक था लोगों ने एक पथर तक नही किकि आप इन्होंने आम चलता अर्फका को यह कोई बाहर से रोग नहीं आये गर घर से यहीं से निकल कर आए में तो प्लिकुर कर यह कुण पर त्माम लोगों को चाहे जा कम किया है आप देख सकते कि आम जंता को भी इसमें लिप्त किया जा रहा रहा है जो लोगा जो ती तों यहांपर देखिए लाइफ तस्weeर आपको दिकारे इस नजगोली में जहापर प्रजशन कारियों पर लंभे लंबी पानिकी ब हॉद्षवा छोड़ी शारी है प्रिजियंट कारियों के बीच में हंगामा हो गये था, प्रिजियंट के दराणर ऐसे में यहाँ पर पुलिस ने लाधी चार्ट किया काबू करने के लिए ताकि जो प्रिजियंट कारी है वो मजजित की तरफ ना बढ़ सकें चुकि पोशिश थी मजजित की तरफ बढ़ने की आक्रोश है हिंदू संगचनों में वहां के मौजूद लोगों के बीच में कि आकिर कार एक आएक यहां पर एक दो ती नहीं के लोगों के उपर यहां पर जास्मिन वह रही है तुबार से बीड़ आगे पना यहां पर शुरू ही है आप देख सकते हैं बड़ी संग्या में यहां पर पिल्कुल फिर एक पार फिर फिल्कुल जस्मिन किरे कि बारिकेट्स को आगे बढ़ाया जा रहा है उसको हटा कर आगे बढ़ने की कोशिर प्रिजर्शन कारी कर रहे है ऐसे में पहले लाखी चार्च किया गया लेकिन इसकिती जब काबू नहीं हुए तो इसके बाद यहां पर वाटर कैनन का भी इस्तमाल किया जा रहा है ताकि प्रिजर्शन कारी उपर काबू पाई जा सके बहुत मुश्की हो रही है पुलिस के लिए प्रिजर्शन कारी को काबू करने में position कारी बेहाद आखya को आप आफंवने उना कि वह साथ पता खरे कि हमारा आख्रोश हमारा गुस्ता जायद है प्रिशास्त नहीं सुन रहा आखित का इससे फारे घंटे का ही तो काम है डिमोलिश की ला सकती है वैद मस्जिद लेकिन आपर प्रजेशन कारी साथ वह इसमां को लेकर आगे बर रहे थे मस्जिद की तरह कि उनको रोग दिया गया बैरिकेटिंग लगाई गई है लेकिन उस बैरिकेटिंग से भी इससे पहले लाठी चार्ज भी किया गया था लाठी चार्ज के बाद अब ये देखिए दूसर तरीका किस तरीके से प्रजेशन कारी को कंट्रोल किया जाए वाटर क्या जारा ये जो पूरा मस्ज़ा है अवैद मस्जों से जुड़ा हुआ है आज कर ने कई दिनों से लग अधिचा है जो पूलिस प्रशासन चरहें ये यह बहुत अन्याय कर रहें और हम चार्जा करेंगे चाय वारे लाशों के इस उपर से तो था इनों ने हमारे बंदों को दंधों से जैर मतलब के मारा था शान्टी प्रदेशन हो रहा था जानी कि प्रद्शन कार्यों आपको आपने सुना जहां पर सांप तो आपके रहा है लेकिन हम लोगों पर लाट्टी चार्ज के जा रहा है वोटर कैनन की दरोग क्या पड़ी जब हम सांतिपूर तरीके से प्रिजशन करे थे मस्टा या सिर्फ अवट मस्जित नहीं है बलकि यहां पर घुस पैती है रोहिंग्या है और इसी को लेका लोगों के बीच में आखरोश है